दोस्तों अक्सर आपने देखा होगा जब भी आपको कोई अंजान नमबर से कॉल आता है तो ना आपको उस कॉलर का नाम पता होता है ना उसका कुछ डिटल्स पता होता है ऐसे में आपको कॉलर रिसीव करना पड़ता है कि यह जनने के लिए कि यह कौन है लेकिन आज मैं आपको कोई भी अंजान नमबर से कॉल आएगा तो उसका नाम के साथ फोटो भी सो करेगा आपकी मोबाइल स्क्रीन पर इसके बाद आपको डिशाइड करना है उसका लको रिसीव करना है या नहीं करना है वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको एक रिक्वेस्ट है करते हैं आप सबसे पहले आपको अपना प्लेइश्टर्स से एक अपलिकेशन डाउनलोड कर लेना है जिसका नाम मैं डेस्क्रिपशन भी दे दूआ तो वहां से भी आपदो कर सकते हैं तो सबसे पहले उस ह待 कि अपन कर लेना है कर देखेंट इस अपनमेटेशन आपको मैं ओपार हो ओपन होने का बाद कुछ इस तरह इंटरफेश्य नजर आएगा, friends आपको यहाँ, get started, click करनेक बाद, friends, यहाँ कुछ permission मांग रहा है, यहाँ आप को, permission देदेना है, allow कर लिये, देखे, friends मैं allow कर ली ऑप हिर नीचे को, आपको permission देदेना, नीचे क्लिक कर लेना है और यहां पे आपको on कर लेना है तो friends यहां हो चुका है तो आपको यहां continue कर लेना है continue कर लेने के बाद friends आपको यहां अपना नमबर दे दीजिए आपका mobile नमबर जो नमबर आप ही उज़ करते हैं तो friends मैं यहां मेरा number दे चुका हूँ, देने के बाद आपको यहां contact नीचे connect का option मिल जाएगा friends, यहां आपको connect कर लेना है तो friends कुछ इस तरह मेरा नाम भी निकल के आ चुका है और यहां आप देख सकते हो मेरा photo भी आ चुका है तो this is me पे क्लिक कर लेना है तो friends देख सकते हो, यहां मेरा सभी contact का photo निकल के आ चुका है क्योंकि मेरा यहां network issue है, तो थोड़ा सा कुछ contact का photo नहीं आया लेकिन यहां आपका सभी contact का photo निकल के आ जाएगा तो आप यहां से देख सकते हो, आपको photo दिखाए देगा फिर आपको जोब कोई भी आपको call करें अंजान number से उनका photo details से साथ आ जाएगा तो friends असा करता हूँ, वीडियो आपको पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को like कर दिजे, चैनल को subscribe कर दिजे Thank you friends, जजगरनात, धन्योबात